चलो भाई, तो अब हमरे मन कपास कर बारे में जानब तो उकर खेती का लखे करल जाए, उकर उन्नत प्रभेद कौन कौन है, खेत कर तैयारी का लखे होएला, कौन बेरा में लगाया जाएला, बिहीन कर दर का होएला, सब के जानब। चलो तब कपास कर उन्नत प्रभेद आहे एल आर ए पाँच एक छः छः अरविंदो जे कम बेरा में होएल 130 से 155 दिन में तैयार हो जाए और इकर औसत उपज है आठ से दस क्विंटल प्रति हेक्टर। अब कपास के लगायक लगिन खेत कर तैयारी। खेत के दो तीन धाव बेस नियर जोत के पाटा चलाए देवें। जोतेक बेरा पाँच टन सड़ल गोबर कर माइंद के प्रति हेक्टर कर दर से खेत में बेस नियर मिसाए देवें। कपास टाड़ भूई कर फसीला है, सेहे लगिन खेत में पानी कर जमाव नी रहे चाहिए भाई। बुने कर बेरा। कपास कर बुने बेरा जून कर दोसर हफ्ता से जुलाई कर दोसर हफ्ता तक बेस रहेल। बुने कर विधि। खेत कर तैयारी करल बादे 75 सेंटीमीटर कर दूरी में डच हो से तीन सेंटीमीटर गहरा दर बनाए लेवें। किसान भाई ई ध्यान रखें कि दर अधिका गहरा ना रहो। अब दर में अनुशंसित माइंद कर मात्रा दे के माटी में मिसाए देवें। तीस सेंटीमीटर कर दूरी में दो तीन बिहिन डाल के हलुक माटी के ढाइप देवें। बिहिन कर दर। बिहिन दर 10 से 12 किलोग्राम प्रति हेक्टर रहे चाहिए। अब भाई इकर में उर्वरक देले बेस रहेल तो उर्वरक यह है नेत्रजन 80 किलोग्राम, स्फुर 50 किलोग्राम और पोटास 40 किलोग्राम प्रति हेक्टर और नीम या कि करंज कर खरी 100 किलोग्राम प्रति हेक्टर कर दर में मिसाए के डाल देवें। पुष्पन और टिंडों कर अवस्था। जखन कपास कर फसल में ऐदका फूल आयक लागे तखन 20 दिनक भीतरे दो प्रतिशत डीएपी में बदल जायल। इकर निकाई और गुड़ाई जैसन समय रहे उसन दो धाव निकाई गुड़ाई बेस रहेल। पहिल धाव 25 से 30 दिनक बादे और दोसर धाव 40 से 45 दिनक बादे कर के 40 किलोग्राम यूरिया के प्रति हेक्टर कर दर से उपरिवेशन कर बादे दर में माटी चघाए देवें।
पौधा संरक्षण। 60 दिन तक कपास में कोनो दवाई कर जरूरत नहीं होल। बुने के बेरा नीम या कि करंज कर खरी के डाले चाहिए, जेकर से चुसेक वाला पिलवा मनक रोकथाम होल। 60 दिन कर बादे यदि रौरे मन के उकर में पिलवा या कि पिपरी मन दिसे तो नीम आधारित जे दवाई बनेल उके 2 से 3 मिलीलीटर 1 लीटर पानी में घोल बनाए के छिड़काव कर देवें। 75 से 90 दिन कर मध्य पिलवा पिपरी यदि दिसे तो इंडोक्सा कार्व 0.5 मिलीलीटर पानी में छिड़काव करें। 90 से 120 दिनक मध्य यदि पिलवा दिसे तो इकर रोकथाम लगिन क्विनालफॉस या कि क्लोरोपाइरीफोस या कि प्रोफिनोफॉस दवाई कर 2 से 3 मिलीलीटर के प्रति लीटर पानी में घोल बनाए के छिड़काव कर देवें। कपास फूल आकर 40 से 50 दिनक बादे कपास कर फसल तैयार हो जाए। सहेले टिंडा या कि बॉल्स कर काटते हैं उकर से रुआ हर हफ्ता निस्केक लागेल। उपज ओपी जे प्रभेद है उकर औसत उपज है 8 से 10 क्विंटल प्रति हेक्टर। इकर जे संकर किस्म है उकर से रोरे मन के फायदा भेटाई 12 से 14 क्विंटल प्रति हेक्टर। अब एक तो जरूरी गोइठ है से के ध्यान से सुनो। बुने कर आगे यदि कपास कर बिहिन के गोबर में मेसा कर के रगड़ देल जाए तो दाना फरके फरके हो जाए, जेकर से बुने के बेरा डालले परेशानी नी होयल।